सब्सक्राइब करिए कुक विद zoya को और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी कोई लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो पाए।
अस्सलाम वालेकुम, कुक विद zoya के किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken momos बनाने की रेसिपी। हम chicken momos बनाएंगे और साथ में उसकी chutney भी बनाएंगे। तो momos खाना तो हर किसी को पसंद है और बहुत इजी तरीके से बन जाए momos तो और अच्छी बात है। तो चलिए देखते हैं कि हमें momos किस तरीके से बनाना है। Momos बनाने के लिए मैं यहाँ पे इस मेजरिंग कप से डेढ़ कप मैदा ली हूँ। अब इसमें जो है हाफ़ टी स्पून के आसपास हम नमक डालेंगे, बहुत थोड़ा सा नमक इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे दो से तीन चम्मच हम जो है oil ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे तीन चम्मच oil ऐड कर रही हूँ। Oil डालने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम डो लगाएंगे तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक नॉर्मल जो डो रहता है उस तरीके से तैयार करेंगे। तो यहाँ पे डो हमारा रेडी हो गया है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा oil डालेंगे और इसे अच्छे से फिनिशिंग करेंगे। यहाँ पे हम chicken का कीमा लिए हैं, तकरीबन 200 ग्राम है ये। इसे हम मिक्सी के जार में डाल के और बहुत अच्छे से बारीक इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। और आप देख पा रहे हैं कि ये कितना बारीक है। इसी तरीके से momos बनाने के लिए हमें कीमा लेना है। तो अब यहाँ पे जो हरा प्याज रहता है उसकी जो पत्तियाँ रहती हैं बारीक चॉप करके हम इसमें ऐड कर देंगे, तकरीबन दो से तीन चम्मच। यहाँ पे जो प्याज रहता है वो उसे ऐड करेंगे, दो हरी मिर्च ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो तीखा अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे चार से पाँच लहसुन लिए हैं, उसे बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे। इसके अंदर एक चम्मच जो है dark soya sauce ऐड करेंगे, एक चम्मच vinegar ऐड करेंगे। यहाँ पे हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर है उसे इसमें ऐड कर देंगे। नमक ऐड करेंगे तो नमक हम पहले भी जो डो तैयार किए थे उसमें भी ऐड करे हैं, तो इसके लिए नमक बहुत हम एहतियात के साथ ऐड करेंगे क्योंकि जो dark soya sauce है उसमें भी नमक रहता है। तो सारे ये मसाले इसमें ऐड करने के बाद यहाँ पे एक चम्मच हम इसमें oil ऐड करेंगे। अब oil ऐड करने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कीमा जो है बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे हम किनारे पे रखेंगे और जो हमारा डो है इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखे थे, ये भी बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। तो एक पंच और इसमें हम लगा लेंगे इस तरीके से और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छे से सेट हो चुका है। ये डो हमें इसी तरीके से रेडी करना है momos के लिए। तो चलिए अब momos बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो इसी तरीके से हम छोटा-छोटा जो है बॉल बना के रख लेंगे।
तो यहाँ पे हमने एक बाउल में जो है वो पूरा बॉल बना के रेडी कर लिए हैं। अब हमें छोटी छोटी पूड़ियाँ तैयार करना है तो हम एक बॉल लेंगे, इसमें सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसे हम पूड़ी में तैयार कर लेंगे। पूड़ी हमारी पतली होनी चाहिए ताकि जो मोमोज़ है वो बहुत अच्छे से हमें स्टीम में पक जाए। तो इसके लिए हमें पतली पतली पूड़ियाँ तैयार करना है। तो यहाँ पे हमारी पूड़ी जो है वो रेडी हो चुकी है। अब इसके बीच में हम स्टफिंग ऐड करेंगे। तो जो हमारा ये chicken का कीमा है, इसे हम इस तरीके से बीच में इसे ऐड कर देंगे और इसके किनारे के पार्ट्स में जो है हम पानी लगाएंगे ताकि मोमोज़ जो है वो स्टीम में खुले नहीं और बहुत अच्छे से ये चिपक जाए। तो इस तरीके से हम इसमें पानी लगा के और मोमोज़ तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा मोमोज़ जो है वो रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे हमने सारे मोमोज़ को बना के एक प्लेट में रख लिए हैं। अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो मैं यहाँ पे मोमोज़ जो है स्टीम करने के लिए ये जो इडली का बर्तन आता है मैं इसमें स्टीम कर रही हूँ। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है हम इसमें oil ग्रीस करेंगे ताकि मोमोज़ इसमें चिपके नहीं। तो इस तरीके से हम इसमें oil ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे हम oil ग्रीस कर लिए हैं और एक एक मोमोज़ जो है हम इसमें ऐड करते जाएंगे। और यहाँ पे हमने इडली के बर्तन में तकरीबन एक गिलास जो है पानी ऐड करके और इसे अच्छे से बॉईल होने रख दिए थे और देखिए बॉईल हो चुका है। हमें इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी रखना है और एक एक इसका जो प्लेट है हम इसमें सेट करते जाएंगे और इसे हम लो फ्लेम पे तकरीबन 10 से 15 मिनट जो है वो स्टीम के लिए रखेंगे। जो अंदर का chicken का कीमा है उसे हमें स्टीम पे ही पकाना है। इसके लिए लो फ्लेम करके इसे हम ढक के और तकरीबन 15 मिनट के लिए रखेंगे।
तो जब तक हमारा मोमोज़ स्टीम हो रहा है, चलिए हम इसकी chutney तैयार कर लेते हैं। momos की chutney बनाने के लिए हम यहाँ पे एक बर्तन में एक गिलास पानी लिए हैं। अब इसके अंदर हम पाँच टमाटर ऐड करेंगे और तकरीबन चार से पाँच इसमें हम लाल मिर्च ऐड करेंगे। तो टमाटर एक एक करके हम इसमें ऐड करते जाएंगे। टमाटरों में हमें कोई कट लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम इसी तरीके से इसमें ऐड करके और इसे दो से तीन उबाल आने तक पकने देंगे। तो आप देख पा रहे हैं कि पानी में जो है उबाल आ चुका है और टमाटर के छिलके आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से निकल चुका है। तो अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। तो टमाटर और लाल मिर्च जो है हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं। उसी बर्तन में हम सादा पानी लेंगे और सारे टमाटर और मिर्च जो है हम इसमें शामिल कर देंगे ताकि जो टमाटर के अंदर गरम है वो अच्छे से ठंडा हो जाए। तो एक एक टमाटर और मिर्च इसमें हम डाल देंगे और डाल के इसे चार से पाँच मिनट इसी तरीके से छोड़ देंगे। और यहाँ पे अब हम टमाटर के छिलके निकाल के फेंक दिए हैं और टमाटर है हमारा यहाँ पे और लाल मिर्च है। अब यहाँ पे हम नमक लिए हैं एक चम्मच dark soya sauce, अदरक और लहसुन हम लेंगे कटा हुआ बारीक, और यहाँ पे vinegar है एक चम्मच और यहाँ पे tomato ketchup है एक चम्मच। इसे हम chutney में शामिल करेंगे। तो चलिए हम chutney अब बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे chutney बनाने के लिए एक पैन लिए हैं, उसमें वन टेबल स्पून oil हम ऐड कर देंगे। हल्का सा oil गर्म हो जाएगा तो यहाँ पे लहसुन बारीक चॉप करके तीन से चार इसमें ऐड कर देंगे। अदरक जो है एक इंच का टुकड़ा लेंगे बारीक चॉप करके, उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। हल्का सा जब ये भुन जाएगा तो इसके अंदर हम टमाटर और जो लाल मिर्च रखे थे उसकी प्यूरी बना के शामिल कर देंगे। तो ये देखिए इसमें हम शामिल कर दिए हैं। अब यहाँ पे dark soya sauce इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे वन टेबल स्पून हम tomato ketchup लिए हैं, उसे इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे हम शुगर ऐड करेंगे, तकरीबन दो से तीन चम्मच हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। हाफ़ टी स्पून इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे जो है chutney को हमें चला चला कर और थिक होने तक पकने देना है। और आप ये देखिए कि ये अच्छे से थिक हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी जो है हमें इसी तरीके से रखना है। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुका था तो हम मोमोज़ को जो है बाहर प्लेट में निकाल लिए हैं और यहाँ पे हमारी chutney भी रेडी हो चुकी है। और मैं एक पीस आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि मोमोज़ अंदर से एकदम अच्छे से कुक हो चुका है। तो आप देखिए जो अंदर का कीमा है वो भी बहुत अच्छे से पक चुका है। तो ये मोमोज़ हमें स्टीम पे ही बनाना है। तो आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिए, इंशाल्लाह आप सभी को ज़रूर पसंद आएगा। जब इतना आसान मोमोज़ हम घर में बना सकते हैं तो हमें बाहर से लाने की ज़रूरत ही नहीं है। और साथ ही इसकी chutney भी रेडी हो चुकी है। तो इसी तरीके से ये मोमोज़ बनाइए, खाइए, खिलाइए और खुश रहिए।